दोस्तों, duedateextend पर एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट अपडेट निकल करके आ रहा है जो मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर करने जा रही हूँ। आपको यहाँ पे जो है duedateextend से जुड़ा इम्पोर्टेंट अपडेट देने के लिए जो है बात की गई है senior tax adviser and former president ICAI Ved Jain ji के द्वारा। तो दोस्तों, इस अपडेट में उन्होंने बताया है कि income tax duedateextend पर जो सरकार का क्या पॉइंट ऑफ व्यू है, सोर्सेज से क्या इन्फॉर्मेशन है, वो सभी चीज़ें इसमें बताई गई है। तो दोस्तों, जो हमारी सरकार है उनका ये व्यू है कि जो आईटीआर है वो काफ़ी भारी संख्या में ऑलरेडी फाइल की जा रही हैं टैक्स पेयर्स के द्वारा, और जो ड्यू डेट है उसमें मैक्सिमम सेवन टेन डेज़ या फिफ्टीन डेज़ तक की जो एक्सटेंशन है वो इनफ है। और ये एक्सटेंशन जो है वो लास्ट डेट तक की फाइलिंग को देख करके उसके बेसिस पर डिसाइड करने वाले हैं कि कितनी एक्सटेंशन और कब देनी चाहिए। तो हो सकता है कि लास्ट डेट तक ही आपको एक्सटेंशन की न्यूज़ मिल सके, एक्सटेंशन नोटिफिकेशन आपके लिए इशू की जाए। क्यों वो ऐसा कर रहे हैं, उनका जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो तो इन्होंने आपको बताया ही, लेकिन साथ में इन्होंने ये भी कहा है कि गवर्नमेंट को ये सोचना चाहिए कि जो पोर्टल है उसने फंक्शनिंग फर्स्ट ऑफ नवंबर यानी कि नवंबर मंथ से करनी स्टार्ट की है, क्योंकि उससे पहले तो जितने चैलेंजेस हमने फेस किए हैं वो आप सभी को पता है। फर्स्ट नवंबर से फाइलिंग स्टार्ट हुई है, लेकिन उसमें भी काफ़ी सारे चैलेंजेस हैं जो हम फेस कर रहे हैं। अब जो ए I S वो ले आए हैं जिसकी मैचिंग करनी है वो भी एक चैलेंज है। काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स आ रही हैं जो कि ऑलरेडी हम शेयर भी करते हैं। तो जो भी व्यू पॉइंट है यहाँ पे फाइनेंस मिनिस्ट्री का वो उन्होंने शेयर किया है। तो हो सकता है कि आपको ड्यू डेट के लिए लास्ट डेट तक की वेट करनी पड़े, यानी कि लास्ट डेट तक की फाइलिंग को देख करके ही डिसीज़न लिया जाएगा कि ड्यू डेट्स में कितनी एक्सटेंशन जो है टैक्स पेयर्स को दी जानी चाहिए। तो ये अपडेट अभी निकल करके आया है जो मैंने आपके साथ शेयर किया है।